हलो एवरिवन बहुत ही इंपोर्टेंट ये इंफर्मेशन आई है कि जो यूपी एसी एक्जाम है जो पोस्पोन हुई थी और जिसके निव डेट्स आज रिलीज होने वाले थे तो यूपी एसी ने ये डेट्स रिलीज कर दिया है मैं बताना चाहूंगी जो हमारा प्रिलिम के बीच में उतना गाप होगा या नहीं तो एक सफिशन तीन मेने का गाप आपको मिल रहा है सबसे पहले अब जो ये डिकलेरेशन हो चुका है एक्जाम डेट्स का तो एक अंसर्टेंटी जो थी वो अब नहीं है ठीक है अभी हमारे पास में सामने डेट्स है हमको उसके ल आपको सबसे लाबस कंपलीट करना है अब वक्त आगया है कि आप प्लान करें और अपने स्टडीज को एकदम और्गनाइस्ट वे में आगे बढ़ाएं अब डिसकेशन का मतलब नहीं होता है ठीक है चलिए अब आगे थोड़ा प्लाइनिंग देख लेते हैं एक ग्लूप पे हो या प्रफेशनल लेवल पे हो कुछ वरकिंग है कुछ फुल टाइम प्रिपेर कर रहे हैं सभी के लाइफ में वह वेरियेशन है ठीक है तो मैं यहां पे जनरल बाते कह रही हूं जिसको आपको धिहान में रखना है और इसको अपने प्रपरेशन में किस तरह आपको म यह मुझे करने की नीद नहीं है या यह वाली चीज मुझे ज्यादा फूकस करना है तो यह ब्लूप्रिंट है इसके बाद आप देख लें अपने हिसाब से सबसे पहले प्रिपरेशन में दो चीजे हम लोग ध्यान में रखेंगे एक तो स्टाटिक पोर्शन है एक डाइन तक ठीक है एक मैने पहले पेपर बन जाता है तो उसी साब से हम देखें तो आगस तक हमको रेडी रखना है हमारा दूसरी बात स्टाटिक का सबको पता है कौन-कौन से सोर्सेस है अगर आपको नहीं पता तो आप कॉमेंट कीजिए मैं फिर से कोई वीडियो बना दूंगी उसमें बट वही NCRT और basic reference book तो ये भी आपको cover करना है ये दो चीज हो गई सबसे पहले ये ध्यान में रखना है second thing जो exam जिस चीज की होने वाली है जिस skill को चेक करने वाले है वो skill की practice होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पे मैं बात कर दी हूँ कि MCQ की practice होनी चाहिए और answer writing की practice होनी चाहिए यहाँ पे आप ध्यान दे कि हमार पास चार महने है ठीक है अब यह अपने हिसाब सब मोल्ड करें यहाँ पे दो सिनारियों बनते हैं अगर आप confident है प्री में तो आप answer writing में थोड़ा सा वक दे सकते हैं ज्यादा वक्त नहीं confident है प्री में तो MCQ में ज्यादा वक्त दे अल् अपर answer writing है GSA option दोनों भी आप previous year question जरूर देखें mains के लिए पिछले 5 साल के और prelims के लिए पिछले 10 साल तक आप देख सकते हैं previous year question प्राक्टिस करें सबसे पहले priority उसको दें हमारे पहले वीडियो में मैंने बता चुकी हूं कि actually UPSC का paper थोड़ा different होता है तो आपको previous year question पे focus करना है तो यह हो गया blueprint जिसको आपको ध्यान में रखके फिर अपना plan strategize करना है तो मेरे ख्याल से यही है और बहुत अच्छी opportunity मिली है यह वाला वक्त बहुत ही crucial है चार मैने आपको मिले हैं बहुत अच्छे से utilize करें और अपना best attempt दे मतलब आपके मन में यह रहना चीए नहीं जो कैसे use की जाए और इसमें previous year questions cover किये गये हैं अभी मैं 2018 के questions cover कर दी हूँ slowly but steadily 5 साल तक के paper you know cover हो जाएंगे आराम से आप इस channel पर बने रहें यहाँ पर actually hard work के साथ-साथ आपको कुछ smart strategies भी पता होनी चाहिए prelims के लिए जो कि बहुत ही basic है लेकिन आपको 10-15 mark का you know benefit दे सकती ह तो यहाँ पर दो purpose आपके fulfill हो रहें एक तो previous year questions आप देख पा रहें उसमें guessing कैसे करना है उसके focus areas क्या है और factual areas क्या है यह आप देख ले रहें साथ-साथ और elimination technique देख पा रहें तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा subscribe कीजिए channel को like कीजिए अगर आपको वीडिय के साथ thank you so much